प्रस्तुत कहानी में यह बताया गया है कि जो लोग समय रहते सचेत हो जाते हैं तथा भागय के भरोसे नहीं रहते वे सदा सफलता प्राप्ट करते हैं उनके जीवन रूपी उध्यान में खुश्यों के फूल महग भर देते हैं इसकी अतिरिक जो लोग भाग्य के भरोसे रहते हैं तथा समय रहते सचेत नहीं होते, उनको सदा दुखत परिणाम भोगने पड़ते हैं। किसी नदी में बहुत सी छोटी-छोटी मचलियां रहती थी। इन मचलियों में तीन बड़ी मचलियां थी। उनमें से एक का नाम हीरा, दूसरी का नाम पारो और तीसरी का नाम सुनिधी था। तीनों उस नदी में बड़े प्रेम से मिल जुल कर रहती थी। एक दिन शाम के समय सभी मचलियां नदी के जल में उचल कूद बही थी। तभी कुछ मचवारे उस ओर से निकले। नदी में मचलियों की अधिक संख्या देखकर वे बहुत प्रसंद हुए और आपस में कहने लगे देखो इस नदी में कितनी मचलियां हैं। कल हम इसी घाट पर मचलियां पकड़ने आएंगे। अन्य मचवारों को भी यह सुझाओ पसंद आया। मचवारों की बातें सुनकर सभी मचलियां भयभीत हो गई। अपने जीवन रक्षा की कठिन समस्या पर विचार करने के लिए उन्होंने एक सभा आयोजित की।